Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम मैथ्स के क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। क्वेश्चन इस प्रकार से है, पाँच लगातार संख्याओं का औसत सोलह है, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? ऑप्शंस है, ऑप्शन ए अट्ठारह, ऑप्शन बी उन्नीस, ऑप्शन सी बीस एवं ऑप्शन डी इक्कीस। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, हमें सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है, कहा जा रहा है कि कोई पांच लगातार संख्याएं हैं जिनका औसत सोलह है, तो उनमें से हमें सबसे बड़ी संख्या फाइंड करनी है। ठीक है, तो चलिए इस सवाल को कैसे हल करते हैं उसको सीखते हैं। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं, माना पहली संख्या बराबर, पहली संख्या बराबर क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। ठीक है, तो दूसरी संख्या बराबर क्या हो जाएगा, दूसरी संख्या बराबर हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वन हो जाएगा। तीसरी संख्या बराबर क्या होगा, तो तीसरी संख्या बराबर होगा एक्स प्लस टू। वहीं चौथी संख्या बराबर क्या हो जाएगा, तो चौथी संख्या बराबर हो जाएगा हमारा एक्स प्लस थ्री। और पांचवी संख्या बराबर क्या होगा, तो पांचवी संख्या बराबर हो जाएगा एक्स प्लस फोर। ठीक है, इतना हमको क्या करना है, मान लेना है। अब एक सूत्र की सहायता से इस सवाल को आगे हम हल करेंगे। सूत्र इस प्रकार से है, पहली संख्या बराबर, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं पहली संख्या बराबर, यहाँ पे हो जाएगा संख्याओं का योग, या लगातार संख्याओं का योग भी आप लिख सकते हैं, संख्याओं का योग बटे में कुल संख्याएं, ठीक है, कुल संख्याएं बराबर यहाँ पे होगा आपका औसत। क्लियर। अभी सूत्र में हम क्या करेंगे, मान रख देंगे। ठीक है, तो हमें पहली संख्या ज्ञात हो जाएगी। तो संख्याओं का योग, तो पहला संख्या हमने माना एक्स, उसके बाद प्लस कर देंगे एक्स प्लस वन को, फिर प्लस कर देंगे एक्स प्लस टू को, फिर प्लस कर देंगे एक्स प्लस थ्री को, और फिर प्लस कर देंगे एक्स प्लस फोर को। ठीक है, इस प्रकार से कुल पांच संख्याएं आ गई। बटे में आपका कुल संख्याएं कितनी है, कुल संख्या आपका पाँच है, तो ये नीचे में पाँच आ जाएगा। और यहाँ पे बराबर औसत कितना है आपका, तो औसत दिया हुआ है क्वेश्चन में सोलह। ठीक है, अब इसको आगे जब सॉल्व करते हैं तो चलिए इसको जोड़ देते हैं। यहाँ पे वन एक्स है, ये दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया और ये पांचवा हो गया। तो एक्स एक्स जुड़ेगा तो टोटल एक्स कितने आ रहे हैं, पाँच एक्स आ रहे हैं, तो फाइव एक्स यहाँ पे लिख देते हैं। अब संख्याओं को जोड़ देते हैं, यहाँ पे वन है, वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा सिक्स, और सिक्स प्लस फोर हो जाएगा आपका टेन।
ठीक है, ये टेन यहाँ पे आ जाएगा, बटे में क्या है आपका फाइव है, बराबर में सोलह। ठीक है, अब आगे क्या करेंगे, आगे इस पाँच को क्या करेंगे हम, पक्षांतर करेंगे। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं। तो पक्षांतर करने से क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे होगा आपका फाइव एक्स प्लस में टेन, ठीक है, बराबर सोलह। पाँच को जब पक्षांतर करेंगे, उधर वो बटे में है, भाग में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, गुने में हो जाएगा। ठीक है, सोलह गुना पाँच। ठीक है, आगे इसको सॉल्व करते हैं तो five x plus ten equal सोलह पंचे कितना होता है, अस्सी। ठीक है, अब क्या करेंगे, ये अस्सी आ गया, अब इस टेन को क्या करेंगे, उधर पक्षांतर करेंगे, तो फाइव एक्स इक्वल क्या हो जाएगा आपका, एटी माइनस टेन हो जाएगा। ठीक है, अब अस्सी में से जब दस को घटाएंगे तो क्या होगा, अस्सी में से जब दस घटेगा तो फाइव एक्स बराबर आपका क्या आएगा, सेवेंटी आएगा। ठीक है, सेवेंटी आ गया। अब आगे क्या होगा, तो आगे इस फाइव को क्या करेंगे, फिर पक्षांतर करेंगे उधर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइव जो है एक्स के साथ गुने में है। ठीक है, इसको जब उधर पक्षांतर करेंगे तो ये भाग में चला जाएगा। चलिए कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक्स बराबर क्या हो जाएगा आपका, सत्तर बटे में पाँच हो जाएगा। अब इसको जब सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो एक्स बराबर क्या होगा, चलिए भाग दे देते हैं, पाँच एकम पाँच, ठीक है, यहाँ पे पाँच एकम पाँच, सात में से पाँच गया बचा दो और पाँच चौक बीस। ठीक है, तो सत्तर जो है पाँच से चौदह बार में कट जाएगा। ठीक है, तो हमारी एक्स की वैल्यू आ गई है। एक्स की वैल्यू कितनी आई, तो एक्स बराबर आया हमारा क्या, चौदह, यानी कि पहली संख्या बराबर क्या आ गया, चौदह आ गया। तो पहली संख्या हमने ज्ञात कर लिया, तो अब हम दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी संख्या भी निकाल सकते हैं। ठीक है, तो पहली संख्या बराबर चौदह, तो दूसरी संख्या बराबर क्या, दूसरी संख्या बराबर हमने क्या माना था, एक्स प्लस वन माना था, तो यहाँ पे एक्स का मान रख देते हैं, चौदह प्लस वन बराबर कितना, फिफ्टीन। ये हमारा क्या आ गया, दूसरा संख्या भी आ गया। अब हम तीसरी संख्या निकालते हैं, तो तीसरी संख्या बराबर क्या, तीसरी संख्या बराबर आपका क्या होगा, एक्स प्लस टू। एक्स का मान कितना आया, चौदह, यहाँ पे टू, और ये आ जाएगा आपका सोलह। ये आपका तीसरी संख्या भी निकल गया। ठीक है, अब चौथी संख्या हम निकाल लेते हैं। तो चौथी संख्या बराबर क्या, चौथी संख्या बराबर हमने माना था x plus three. Okay, x का मान रख देते हैं चौदह प्लस थ्री, ये आपका आ जाएगा सेवनटीन। ठीक है, तो चौथी संख्या बराबर भी हमने निकाल लिया। अब पांचवी संख्या निकाल लेते हैं। तो पांचवी संख्या बराबर क्या हो जाएगा, पांचवी संख्या बराबर हो जाएगा आपका एक्स प्लस फोर। एक्स का वैल्यू कितना? चौदह और प्लस चार, तो यह आ गया आपका अट्ठारह। ठीक है, पांचवी संख्या का भी मान हमने निकाल लिया। इस तरीके से अगर हम देखें तो हमने पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी संख्याओं का मान जो है ज्ञात कर लिया है। ठीक है, तो पहली संख्या हमने कितना निकाला, कितना ज्ञात किया? तो पहला जो संख्या है वो हमने ज्ञात किया चौदह, दूसरी संख्या हमने निकाला पंद्रह, तीसरी संख्या हमने निकाला सोलह, चौथी संख्या हमने निकाला सत्रह और पांचवी संख्या निकाला हमने अट्ठारह। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? तो यहाँ पे हम यदि देखते हैं पांचों संख्या को तो हमें अट्ठारह जो है वो सबसे बड़ी संख्या नज़र आती है। ठीक है, यानी कि जो लगातार संख्याएं हैं उनमें से सबसे बड़ी जो संख्या होगी वो कौन सी होगी? तो वो अट्ठारह होगा और यही आपके क्वेश्चन का आंसर होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन से ऑप्शन में अट्ठारह दिया हुआ है। ऑप्शंस को देखें तो ऑप्शन नंबर ए में अट्ठारह दिया हुआ है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अट्ठारह। ठीक है, पांच लगातार संख्याएं जिनका औसत सोलह है उनमें से सबसे बड़ी संख्या जो होगी वो क्या होगी? अट्ठारह होगी। ओके, आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा और इस सवाल को किस प्रकार से हल किया जाता है वह भी अच्छे से समझ में आएगा। इसी प्रकार के इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।